Hello students, स्वागत है आपका अपने चैनल तैयारी जीत में। आशा करते हैं आप सभी ठीक होंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका अंग्रेजी कक्षा 8 जो आपको यहाँ पर भरने के लिए मिली हुई है। ये आपकी न्यू बुक है जो आपको 2024-25 में भरने के लिए दी गई है। तो हम इसका सोल्यूशन कराने वाले हैं आपको, तो आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। ये हमारा देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वर्ष 2024-25, ये एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका अंग्रेजी और कक्षा 8 का है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे अध्याय 1 यानी लेसन फर्स्ट। तो यहाँ पर हमारा होने वाला लेसन फर्स्ट जिसका नाम है अनदर चांस यानी दूसरा अवसर या दूसरा मौका। तो आप यहाँ पर ये डायग्राम देख सकते हैं, इसी के हम क्वेश्चन आंसरों को लगाने वाले हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही जो बेल आइकन है उसे ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए पहले हमारा दिया गया है यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, यानी कि सही यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से सही विकल्प चुनकर आपको लिखना है। तो पहला क्वेश्चन है the poem is about, यानी कविता किसके बारे में, new wishes, success, another chance, good and bad. तो सही हो जाएगा इसका ऑप्शन आपका सी, अनदर चांस। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर the poet of the poem यानी another chance is, another chance के लेखक कौन हैं? तो हेलेन स्टीवनर राइस या जेनी टेलर या RN Stevenson या फिर रॉबर्ट फ्रस्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number A. Next question है आपका तीसरा। तो यहाँ पर दिया गया है if you need to make a new start, यदि आप नई शुरुआत करना चाहते हैं, what should you have, तो आपके पास क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं deep desire, good friends, books, little sunshine. तो इसका सही हो जाएगा आपका option number A, deep desire यानी गहरी इच्छाएं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका चौथा, the rhyming word for start is, start का राइमिंग वर्ड क्या है? तो ऑप्शन है प्लांट, हार्ट, बोट और स्ट्रीट, ट्रीट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर RT दिया है, इसमें अभी RT दिया है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। साउंड मिलने चाहिए तो उसको राइमिंग बोलते हैं, जैसे कि स्टार्ट इसमें हार्ट, तो साउंड थोड़ी मिलनी चाहिए लास्ट वाले अक्षरों की, तो उसको राइमिंग कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका पाँचवा, इसमें पूछा है synonyms of the word finish is, तो फिनिश का पर्यायवाची पूछा है। तो ऑप्शन दिया गया है बिगिन, स्टार्ट, एंड और न्यू। तो इसका सही हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, फिनिश यानी होता है समाप्त होना और एंड का मतलब भी समाप्त होना होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है रिक्त स्थान आपके, तो रिक्त स्थान में देखिए क्या लिखना है आपको। तो यहाँ पर ये रिक्त स्थान दिए गए हैं। तो पहला हमारा यहाँ से दिया गया, हम पूरे एक साथ में देखेंगे। यहाँ से देखिए यहाँ लिखा है छठवां क्वेश्चन, तो इसमें लिखा है विथ ऑल our hearts, तो इसमें लिखेंगे टू ट्राई। इसके बाद है सो नेवर गिव अप इन, कब नहीं त्यागना चाहिए, डिस्पेयर में। कंप्लीट the word, तो इसमें लिखना है बिगिनिंग, ठीक है, तो ये बिगिनिंग हो जाएगा। राइमिंग वर्ड ऑफ लिविंग, तो इसका हो जाएगा forgiving. Antonyms of always, always का विलोम शब्द तो हो जाएगा नेवर। ऑलवेज मतलब हमेशा और नेवर यानी कभी नहीं। तो ये हमने कंप्लीट कर लिए। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन दिया गया आपका, तो देखिए इसको देखते हैं। तो क्या दिया है, ये 11वां क्वेश्चन आपका। तो यहाँ पर लिखा है write two words from the poem that start with the letter B and W, तो ये हो जाएगा बॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अगला, तो ये दिया गया है 12वां क्वेश्चन, तो इसको देख लेते हैं क्या लिखा है। तो what do we need to make a brand new start, तो इसका हो जाएगा to make a brand new start it only takes a deep desire, तो ये आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आशा करते हैं आपने देख लिया होगा इसको। तो इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन 13वां क्वेश्चन, तो ये लिखा है write the antonyms of the following word. Fresh का हमें विलोम शब्द लिखना है, तो इसका हो जाएगा स्टेल। फ्रेश यानी होता है ताज़ा, स्टेल यानी होता है बासा। अगला क्वेश्चन है आपका 14, तो इसमें लिखा हुआ है write words that rhyming with the following words. तो नीचे दिए गए शब्दों के हमें राइमिंग वर्ड लिखना है, जैसे कि बे, तो वे का हो जाएगा आपका डे। इसके बाद अगला है आपका ये बिनिंग, तो इसका हो जाएगा बिगिनिंग। तो ये आंसर है आपकी, इनको कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका 15वां, उसको देख लेते हैं क्या दिया गया है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है। तो इसमें लिखा हुआ है write any one stanza of the poem another chance. तो आपको अनदर चांस की कोई एक पंक्ति लिखनी है, स्टेंजा लिखना है। तो देखिए ये लिखा हमने, so never give up in despair and think you are through for there's always a tomorrow and the hope of starting a new. अगला क्वेश्चन है आपका what should we do, what should we not do in despair. हमें डिस्पेयर में क्या नहीं करना चाहिए आदि। तो यहाँ पर हो जाएगा इसका answer we should never give up in despair. तो ये आंसर हो जाएगा इसका। तो इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 17वां क्वेश्चन। तो ये लिखा हुआ है, तो इसमें लिया गया है आपका according to you what should we do to correct our mistakes, यानी हम अपनी गलतियों को किस प्रकार से सही कर सकते हैं आपके हिसाब से। तो इसका आंसर लिखेंगे हम, तो टू करेक्ट our mistakes, ये अवर लिखना है यहाँ पर, अवर OUR, ठीक है, तो ओवर नहीं, our mistakes we should first realised them and try again with positive approach. तो ये आंसर हो जाएगा इसका। तो अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका 18 है, तो ये दिया गया है, इसमें लिखा है pick out the rhyming words from the poem and write down, यानी इसमें से राइमिंग वर्ड छांटने हैं और यहाँ पर लिखना है। तो पहला हो जाएगा आपका बिगिनिंग और विनिंग, दूसरा हो जाएगा आपका स्टार्ट और हार्ट, और तीसरा हो जाएगा लिविंग और फॉरगिविंग। तो ये लिख लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, तो ये एप्लीकेशन है आपकी 19वें क्वेश्चन में। तो क्या लिखा है देखिए यहाँ पर पढ़ लेते हैं। तो यहाँ लिखा है your brother has not prepared well, तो यहाँ पर last match write a letter to motivate him to perform well in next match. तो यहाँ पर ये हो जाएगा, इसका आंसर लिखेंगे हम यहाँ से। तो विजयनगर ग्वालियर, ये आपको डेट लिख लेनी है यहाँ पर, और डेट लिखने के बाद आप लिखेंगे यहाँ पर डियर, जो भी आपका फ्रेंड है उसका नाम, I am well here and hope you are the same. तो ये हो जाएगा यहाँ पर you are the same. इसके बाद I heard you did not play well in next last match, no problem because everyone has bad days, practice more and increase your experience, focus on your match, I believe you will definitely score well in next match, your brother Ram. तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए आप। आशा करते हैं आपने अच्छे से इसको देखा होगा पूरे को। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है 20, तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद 20 में आपको दिया है यहाँ पर पिक्चर एक, तो इस पिक्चर से हमको यहाँ पर क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं इसमें कितनी हिरण है, आपकी यहाँ पर 3 हिरण दी गई हैं। इसमें पेड़ कितना है, एक पेड़ है, इसमें कोई भी शेर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ये घास उगी हुई है। तो आइए इसके हम क्वेश्चनों को लगाते हैं। तो पहला आपका दिया गया है the picture is shown is a, तो किसका चित्र है ये, तो इसका हो जाएगा जंगल, ये लिखेंगे। Which animal do you see in the picture, तो इसमें कौन से आपने देखा, डियर यानी हिरण देखी इसमें पिक्चर में। How many trees are there, कितने पेड़ थे, तो 1, केवल एक था। इसके बाद do you see a tiger in the picture, क्या आपने कोई शेर देखा इसमें, तो no, I do not see a tiger in this picture या इन the picture या इन पिक्चर। अगला इसको राइट लगाना आपको सही से, तो ये हो जाएगा ग्रास, GRASS। आशा।